रात में आता है, मेरे व्हाट्सएप पर एक मैसेज आता है कि आप जो पांच साल से सपनों को लेकर के आए थे, उन सपनों को इन दलालों के द्वारा दो लाख में, पांच लाख में बेचा जा रहा है।
आयोग इस एग्जाम को निरस्त करे और उसके बाद जल्द से जल्द उसकी डेट निर्धारित करे कि अगली डेट पे वो एग्जाम कब कराएंगे। उससे नीचे का हम सभी छात्र कोई मांग नहीं स्वीकार करेंगे।
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। साठ हजार पुलिसकर्मियों की भर्ती के लिए आयोजित परीक्षा में धांधलेबाजी की शिकायत के बाद योगी सरकार ने उसे रद्द कर दिया है। इसके पहले RO और ARO की जो परीक्षा हुई थी उसको लेकर के भी शासन स्तर से जांच बिठाई गई है। समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में हुई गड़बड़ियों की शिकायत के लिए अब शासन ने जो जांच शुरू की है उसमें 27 फरवरी तक शिकायतें आमंत्रित की गई है ताकि उनकी जांच की जा सके। RO के 334 और ARO के 77 कुल 411 पदों के लिए 11 फरवरी को उत्तर प्रदेश के अंठावन जिलों में 2387 केंद्रों पर यह परीक्षा हुई थी, जिसमें 64 फीसद अभ्यर्थी शामिल हुए थे। लोक सेवा आयोग Prayagraj द्वारा 11 फरवरी को आयोजित की गई समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 के संबंध में मुख्यमंत्री के निर्देश पर फैसला किया गया है कि परीक्षा की शुचिता और पारदर्शिता बनाए रखने के लिए जरूरी है कि शिकायतों का शासन स्तर पर परीक्षण किया जाए। इसलिए शिकायतकर्ता किसी भी तरह की शिकायत अथवा शुचिता को प्रभावित करने वाले तथ्यों की जानकारी अपने नाम, पते और साक्ष्यों के साथ ईमेल आईडी। आपको बता दें कि अभी सिपाहियों की भर्ती के लिए दो दिनों तक परीक्षा हुई थी और इसके पहले RO-ARO की परीक्षा हुई थी और दोनों में धांधलेबाजी पकड़ी गई थी उस। और अब योगी सरकार ने फैसला किया है कि RO-ARO के 411 पदों के लिए जो परीक्षा आयोजित की गई थी उसकी शासन स्तर से जांच की जाएगी और अलग-अलग शिकायतें आमंत्रित की गई है, बाकायदे उसके लिए ईमेल आईडी जारी किया गया है। सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं, देश के अलग-अलग कोनों में होने वाली परीक्षाएं एक चुनौती बन गई है, क्योंकि आपने मध्य प्रदेश से भी सुना होगा, राजस्थान से भी सुना होगा और तमाम सूबों से ऐसी खबरें आती रहती है कि परीक्षा का पेपर लीक हो गया। जो परीक्षार्थी मेहनत से उसकी तैयारी करते हैं उनकी उम्मीदों पर तुषारापात हो जाता है जैसे ही परीक्षा का पेपर लीक होता है। लिहाजा इसे चैलेंज के रूप में योगी सरकार ने लिया है और शासन स्तर से जांच कराने का फैसला किया है। आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर कीजिएगा कि ऐसे ही कदम उठाए जाने चाहिए ताकि कोई लीक करने की हिमाकत न कर सके। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.